भाजपा उपाध्यक्ष और पूर्व मंत्री राजीव सैजल ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने 10 वर्षों के कार्यकाल में अभूतपूर्व विकास किया है। प्रधानमंत्री ने 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाला और अनेक योजनाएँ चलाकर देश के हर व्यक्ति तक उनका लाभ पहुँचाया है। सोलन में पत्रकारों से बातचीत में राजीव सैजल ने शिमला संसदीय सीट से भाजपा प्रत्याशी विनोद सुल्तानपुरी पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस प्रत्याशी की जीत किसी भी तरह संभव नहीं है। उन्होंने कहा कि जनता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहती है।
प्रधानमंत्री जी का 10 वर्ष का कार्यकाल जो है, ये एक ऐतिहासिक कार्यकाल रहा है और उनका नेतृत्व जो है एक पवित्र नेतृत्व रहा है, ऐसा मैं बोलना चाहता हूँ। हमारे निर्वाचन क्षेत्र से कांग्रेस के जो हैं वो उम्मीदवार हैं विनोद सुल्तानपुरी जी। लेकिन हम प्रयास कर रहे हैं कि वो दिल्ली खिसकना चाह रहे हैं, दिल्ली भागना चाह रहे हैं। हम उनको भागने नहीं देना चाह रहे, हम उनको यहीं रखना चाह रहे हैं।